एल्लो एव्रिवन तो गाइज मैं हूं काजुक हमारे और आज सभी का स्वाउज करती हूं हमारे इस अमेजिंग चैनल काजल एजुकेशन पर तो गाइज आज की वीडियो में हमें स्टार्ट कर रहे हैं क्लास 9 मैंस का फर्स चेक्टर जो भी है नंबर सिस्टम इस पर मैंने एक पार्ट बना दिया है आप उसको जाकर देख सकते हैं उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और ये वीडियो पार्ट सेगेंड है इसमें हम जो उसमें मैंने कॉंसेप्ट आपको बतायती और मैंने कुश्टन्स भी आपको पार्ट सेगें जाए खुछ होगा थे तो चलिए और सबसे इंप्रटन बात वीडियो को एंटर दीकिये और नियूँ है तो जल्दी से हमारे चैन्ट को सब्सक्राइब वीडियो को लाइग देए तो चलिए विदाउट मेंसेट जिसे कि जो हमारे नेक्स वीडियो थी हमन मैंने आपको उसमें पताया था रूट 2 और रूट 3 कैसे गुनाते हैं तो आई फोट को वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और सारे कुसं समझा के होगी तो अर इसमें मैं आपको एक और बार करवा कर दिखाती हूं मतलब रूट 3 एक और बार रवाइज कर लेत जब हम रूट 3 को रिप्रेजन नमबर लाइक पर तो देखे हम क्या चाहिए होता है था अर बेस चाहिए होता है वैसको बनाने के लिए तो देखे अब हो यह से होख प्री है इस जिकर को हम इसको कैसे लिखेंगे देखे यहां पर हम लिखदिंगे ूप्लस अब दीखें यहां पर जो यह है रूट 2 अब यह तो मुझे नहीं रूट 2 तो हम नमला इस बना सकते हैं तो रूट 3 बनाने के लिए सबसे पहले हमको रूट 2 बनाना होता है तो रूट 2 बनाने के लिए हमको 1 तो यह लेना करता है बें अब यहां पर ही इतना मन गया ऐसे करेंगे हम कम पासे जब ऐसे खीचेंगे तो इतना हमारा रूट 2 बन जाएगा अब रूट 3 बनाएंगे तो उसके लिए हमारा बेस तो यह है अब हम इसमें बसरी 1 का अब बोले हैं अब जितना है यहां था उतना ह हमारा आइगा जीतना है इस्के से मैंने चाने हम यहांMIN पर आएगा यहां से लेकर आशे मिलम को से देखते हमार आजाए। तो जैसे कि यह हमने स्वाप कर ली है और उतना इसली होता है जो इसके बाद हम करते हैं रूट 11 कैसे बनाते हैं दीजिए अब इसको स्टार्ट करने से पहले हम आपको यह और बात बदा जाती हूं एक जो स्पारल रूट आपने देखा ही होगा तो इसको एक बाद आप जरूर पढ़े दीजिए अब इस पर बनाना तो वह बहुत ही अगर लॉंग पिरिड लेगा बनाने में इसलिए आपको एंजिया कि मतला के इंपोर्टेंट तो है और आप इसको एंदे ही देख लेना का फ़ह है लम्हाएं बनाना है अब इसको कैसे बनाएंगी अगर जिख मार्टेंगी तो3 का स्कवर नाइन होग elfana तो हम यहाँ पर छिव ले गिए 3 स्कुआ जो की 9 होग प्सक्वर 9 होता है प्लस 1 तो तो यह कुझक Tie पर थे कि परने यह हमको 10 पनाना होगा अब दीखे कि 10 इसे हम क्या चाहिए कि हमको में बेच चाहिए शीका अब हम यह बंका परपेंडिक रणी हुए अब दीखे जितनों आपर हो दाप लाटा उतना है गुलिए यहां पर एसे पहस देने अब दिखे यह तो है, बेस तो है, अब एंस पर बन का और एक और लेडिंगे, तो दिखे यह ऐसे बन द रहेगा और और ऐसे कड़ेगा, तो दिखे, यह था रूट 10, और यह रूट 11, और ऐसे हमको कंपास से जबूर चेक करना है, कि यह 90 डेडी का बना है या नहीं, आप ऐ जब हम इसे बंगाता है तो जब हमको यह जब हो चेक कर रहा है कि यह गूट टू मतरा बोट सुरी नाइटी डिगरी एंगल है या नहीं तो अब दीजिए रहें जब हम इसमें ऐसे लगाएंगे तो इहां पर आएगी जो मारी फिरण फिरण यहां से लेकर अब यहां कभी जितने भी लैंध होगी इसको हम कहिए रोक इलैवन विडियर है अब जो ़ृपटे को मतलब पी क्यूर में नहीं लिख सकते हूं लिख सकते हैं तो इसका मतलब यह होता है सारे जो भीए नहीं हिए हम उनको नंबर लाइन पर लिख सकते हैं हमने फ्रेक्शन देखे, सिंपल नंबर भी देखे और अब देखे, यह भी हमने देख लिए कि स्क्वाइरूप जो होगे उनको कैसे हम नंबर लाइन पर लिप्रेजेंट करते हैं और आपको सबगत समाजा रहा होगा चलिए इसके पास हम बढ़ते हमारे next topic चलिए अब हम करते हैं रूट 5 के यह को आप प्रेक्टिस कर लेते हैं यह कैसे बनाते हैं तो दिए रूट 5 को बिनाने के लिए हम दो दो चाहिए हमको चाहिए 4 का स्क्वेर प्लस 1 तभी तो होगा हमारा 5 तो दिए 4 का स्क्वेर प्लस 1 इसका मतलब है हमको बेस कितने का चाहिए 2 का बेस चाहिए मतलब दिए यह है अब इतने का हमको यह बेस चाहिए और जो हम प्रेक्टिस कितने का होना चाहिए बन का हमने इतना ले लिया और यह आपर बढ़ गया और रूट 5 नाइट टी जब चेक करना है तो हम इसको एतने आप को लगा देंगे हम पास से अधिके इतनी और जब इतनी लेंगे हमारी उसको हम रूट 5 देनोट कर देंगे अगर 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 इसके यह कुछ हदा है अगर रूट 6 यह हुट 7 तो देगे 6 को बनाने से पहले हमको चाहिए रूट 5 प्लस 1 तो देगे रूट 5 अब बन चुका है अब हम इसके उपर जो ही 6 का है वो पुर लगा लेंगे रूट 6 ते सिल शूब हमको लेंगें का JENN दो हूट 5 यह हम को बन चाहिए Kissy रूट 6 तो दो हमको स्केल करे केड़ले होगी जितनी यह 1 है अगर हम को यहां लेहीं होढिए अगर बन देगा है सी λहा भूट 6 तो देंगे समील्क्स होगी Je अब 7 के लिए अधर हमसे पूछा जाए तो हम 7 के लिए भी यह होगा 6 का प्लस बना देंगे तो ऐसे हमारे जितने भी नम्मर होते हैं हम उनको नम्मर लाइन पर देनोड करते हैं और होजो को नहीं करते हैं अब देहें यह तो सारे questions जो extra questions से थे मैंने आपको बता रहे हैं अब आते हैं हमारे जो important questions जो आपको मिले को बताने हैं अब देहें सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं एक topic है operational and real number अब देहें इसमें यह two points है देहें इस sum और difference of operational number और irrational is rational अब यह कह रहा है मतलब हम add करे या पर subscribe करे दो rational या फिर irrational number को जैसे कि ये rational ये irrational number है और जो answer होगा ऑलमेज irrational होगा अब देहें जैसे ये rational और ये हमारा होगया अब देहें अब हम जो जो बता है तो क्या हो जाएगा तो आपको जो जो आपको आपको पॉइंट है ये रहान में रखाया कि महाम ही जो मतलब सम करें तो इर्रेशनल या इर्रेशनल का अभीसा जो अंसर है वो इर्रेशनल नहीं आएगा अधिके, इसको भी एर्रेशनल नंबर का कुछ भी करें बे-इकर नं के तो कि बहुता है वे वां हरता है वुआ हो सकता है इसमें यह नहीं है कि आप में कि अधिक अधिके जब हम इनका करेंगे तो एंद इसको हैघ फुछ है कुछ भी हो सकता है आपने डिशनल भी थिश्णल भी तो दीके यह dollars में मतलब जब हम प्ट्रस करेंगे मार्स करें में तो इर्रशनल और जब हम मतलब यह पोर रोलिसम कुछी भी दने तो रिर्रशनल खुछी भी आसकता है तो यह दो पॉइंट जो की आम इनको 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 बता दी अब हम आते हैं हमारे questions पर अब देखें यह question है अब देखें यह question क्या हो रहा है express the 0.6 पर बार है in the form of pq where p and q are in reason and q is not equal to 0 अब देखें यह बोल रहा ही यह है 0.6 पर बार यह मतलब इसको हमको किस में express करना है मतलब इसको हमको fraction की form में express करना है और यहां पर मतलब जो p and q है numerator, denominator दोनो integers होने चाहिए और जो denominator है वो हमारा 0 के जिगर्ट्रो नभी होना चाहिए तो देखें अब हम इस तरह की questions आ जाएं तो हम उन तो कैसे solve करेंगे तो देखें सबसे पहले हम करनेगे let x is equals to अब देखें हम यहां पर यह बारा इसको हटा देंगे 0.666 यह इनको इनको ऐसे रिख देंगे let x is equals to 0.66 अब देखें इसके बाद क्या करना है हम देखेंगे कि यह जो point है यह कितनी number के बाद है अधिकर यह एक number के बाद है तो हम अब यह एक number के बाद है तो हम यहां पर दोनों side 10 से multiply करतेंगे अगर यह यहां पर होता तो हम इसमें 100 से multiply करतें यहां होता तो हम दोनों side 1000 से multiply करतें पर यहां पर यह एक number के बाद है तो हम क्या करेंगे हम यहां पर मतलब तैन से मुल्टिय करेंगे त लिएस सित लीदेंगे मुल्टिप्lai by 10 10 और बोह साइद और pick situation ठीग के एक question के दोनों साइड होंको तैन से मुंल्टिप्lai करेंगे आप यहां परोद yeah x 10 से सुंटिप्lai करें courtyard तो दिक यहां पर क्या हो गई? यहां पर पहले हम इसको इक्वेशिक दुबर लें दिए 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 एक्वेशिक दुबर में हम यहां पर आगे 10x is equals to अभी इस रीड़ पॉइंट है यह एक और मेंबर आगे हो जाएगा तो आजाएगा 6.666 तो दिक यह ऐएज आगा प्वेशिक दो पॉइंट से मुटिप्लाइए के बाद जो पॉइंट एका हो इसे जाएगा तो दिक अभी आगे है अब हम क्या करेंगे? हम मारे पास दो इक्वेशिन हो गई एक तो दिक यह वाली एक्वेशिन और यह वाली अब हम जो second वाली equation है, उस मैंसे मतलब first वाली को minus कर देंगे, अब हम जो first मैंसे first को कर देंगे, मतलब second मैंसे first को कर देंगे, minus अब देखें, अई इक question को तो मैं लग रहे हैं, अब देखें यहांपर हम जीतेंगे, कि 10x minus x हो जाएगा यहांपर, इस का स्कूम देखेंगे, और हम इसका minus कर देंगे, अब देखें, अब देखें, हमना answer क्या आएगा यहांपर, जब और 10 नशन से यह x जाएगे, तो उस और इस इकलज हो तो तो यह पीछ इज़ पट जाएंगे, तो इस इस अगर ना तो यह एसे कट जाएंगे, तो यह अपर 6 तो दिखें, x is equal to 6, अब भी एसे चटेंगे, 9 दिखें एक जो आंसर होता है हम उसको lowest formula इतना होता है तो दिखें हम यह हो गया हमारा answer तो दिखें एक हम किसी की जो decimal की फॉम में जी गए होते हैं बार वाले decimal में तो हम उसको P.I.P.O. क्योंकि फॉम में ऐसे करते हैं यह steps आपको follow करने यह तो था जो मैंने आपको one point पर करवाया था मतलब 10 से multiply करना पड़ा था अब हम एक और इसी चैप का question फॉम करते हैं अब दिखें अब हमको यह मिले रहा है अब दिखें यह जो बार है यह तीन आपको पर है मतलब 3 डिजट्स पर है अब इसको हम कैसे P.I.P.O. कि फॉम में करेंगे बढ़ी मैंतार सेम रूट फॉलो करने है हम पहले कहते हैं लेगे लेग एक सिस्टिकल को अब दिखेंगे हम इसको ओपन करते हैं अब हम क्या करेंगे यह हो गई मारी equation 1 अब हम देखेंगे जो मारा decimal है वो कितने आपकों के बाद है तो दिखेंगे यहां पर यह त्री तो हम 1,000 का मुटिप्लाइ कर देंगे दो अब साइड तो दी हम यहां लिखेंगे multiply as 1000 in question 1 अब दीक हम 1,000 का मुटिप्लाइगे एक equation 1 में तो यह हम पर हो गया 1000 का मुटिप्लाइग अब दीक हम पर हमारा जी जो पॉइंट था तो अदे लिखेंगे पेले तो हम रखा पेले लिखेंगे यहां पर था अब हमारा जी पॉइंट यह त्री डिजिट दे सकताएगा तो यह नहीं हो गया तो कितना हो गया बुइंट अब उनका करड़ेंगे तो अमदा सेक्ट को फॉइंट को सेक्ट में से आंग करड़ेंगे मारा जी पॉइंट गया अब देखिए अब यहां पर यह जाएगा X-X और इस गर्स्टोब इसमें से लिए अब देखिए यहां पर यह जाएगा तो बच्चेगा 999 X is equals to यह यहां सर यह कट जाएगा अब यहां पर बच्चा क्या 1 तो देखिए X is equals to 1 upon 99 तो देखिए यह है नहीं है आप तो देखिए जाए कोई टिस्ट कितने पर बात कितने पर भी लग रहा हो हमको वही फुल्स कॉलो करें के easiest way में answer नहीं क्राम है अब देखिए यहां पाज denominator रहो जीओ की जिकर्टू भी लेंगे अब ऐसे हम लिखा सकते हैं answer उसक्ट प्रक्षिए Q की format करने के लिए अब यह तो questions आपको समझ आवे होंगे चलिए अब एक पर question पटापट से करने के next step का चलिए अब हम करेंगे वहमारा यह true false और करेंगे है हम तो देखिए अब यह straight true or false तो देखिए अब यह first है रोल नंबर तो दिखे हम कह सकते हैं कि सारी जो नच्रों होते हैं वो फोल नंबर होते हैं तो कि इसमें 0 होता है इसमें नहीं है तो हां यहां पर यह कि हमारा जीत के जो स्टेटिमेंट रेट्ग है त्यूल अधीए एवरी रियल नमब्र इसका है वसका है ये जो चाहिए विखिंग रूब्र तो अब इसमें हम यह घ्रिश्मर जो नमबर होते हैं यह घ्रिश्मर नमबर नमबर ना तो जिसवा हम पी अपन को के कमेंट देख सकते हैं तो यहां पर यह भी हमारा उन्प्रू होगा तो दीके, every integer is a whole number Intersers में आते हैं हमारे friction, minus वाले, और roll number में हमारे zero यह समें बन शार्ट होती है कि एंडिजर से फली साब होते है장 अब मानस वाले भी मानस वाले ही आते हैं कि आपका गड़ी box भो शूरत होते हैं कि इसमें और सबने ब tahu अलट लोड़ी कि अटम्रलब्स के वह मुआका पार है मताथ int ait Gillak अब दिगे अब आपको याहांकर कहते है। आपको यहांपकर अपको कह सजए रहा है। чив को इन फिमारो धेख्टसे होते हैं। जिसको हम Do प्रो마ल के फामें। अब इन consumers को सकते हैं, जुदर नहीं होसकते हैं、 दो यहां पर इस जो कुस्चन्स में आपको समझ आ गए होंगे और अगर नहीं आये हो और इस वीडियो को लाइक और हमारे चंट को सब्सक्राइब जंक कर देना और थोड़ी सी पे अच्छी लगी हो तो और थैंक यू पर वाचिंट इस वीडियो